सुक्सम्रिध्धी के लिए इन पौधों को जरूर लगाएं। होगी घर में बरकत। नमस्कार दरशकों आप देख रहे हैं इयान टीवी। घर में पेड़ पौधे लगाने से सुक्सम्रिध्धी प्राप्त होती है और घर में बरकत भी होती है। इस बात पर कई लोग भरोसा नहीं करते। लेकिन कई लोग इस बात पर विश्वास भी करते हैं कि घर में इन पौधों को लगाना अच्छा होता है। तो अगर आप भी इन बातों पर भरोसा करते हैं तो इस वीडियो को अंध तक देखें। पहला है मनी प्लांट या एक बेल वाला पौधा है जिसको घर में रखने से सम्रिद्धी बढ़ती है। इस पौधे को हमेशा दक्षिर पूर्व दिशा में ही रखना चाहिए। इसकी वज़ा ये है कि इस दिशा में देवतार श्री गनेश जी है। कहा जाता है कि जिस घर में सफेद पलाश और लक्षमडा का पौधा होता है वहाँ धन वर्षाज जरूर होती है। अगला है लक्षमना ये पौधा धन लक्षमी को आकरशित करता है। इस पौधे को बड़े गमले में उगाया जा सकता है। पौधे को हमेशा पूर्षदिशा में लगाना चाहिए। इस पौधे में बहुत सी मेडिसिनल वैल्यूज भी होती है। अगला है हर सिंगार इसके फूलों को हर सिंगार और शिफालिका भी कहा जाता है। इसको घर आंगन में लगाने से शान्ती और सम्रिध्धी बनी रहती है। इसके फूल तनाव को दूर करते हैं। इस पौधे में भी मेडिसिनल वैल्यूज होती है। अगला है नार्यल का व्रिक्ष। यह पेड सकरात्वक उर्जा से भरपूर होता है। इसलिए इसे मंगलकारी पेड भी कहा जाता है। अगर घर में ये पेड लगाया जाए तो सुक और सम्रिध्धी बनी रहती है। तो ये थे कुछ ऐसे पौधे जिसे लगाने से आपके घर में हो सकती है पैसो की बारिश। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें।